उनका भी स्वागत है। मैं तमाम मेहमानों से जा, पर जाने से पहले RSN Singh आपसे 30 सेकंड में एक बात पूछना चाहता हूं। Taliban का और भारत के चुनाव का कोई संबंध आपको दूर से पास से दिखाई देता है? फिर मैं आचार्य जी के पास चलूंगा, जो उत्तर प्रदेश में चुनाव है।
नहीं, एक संबंध तो जरूर दिखाई दे रहा है जो नहीं नहीं एक संबंध तो जरूर दिखाई दे रहा है कि जो लोग आपके यहाँ जो जो पैनलिस्ट आ रहे हैं एक एक विशेष वर्ग के, वो वो तो ऐसा लग रहा है जैसे कि वो अफगानिस्तान में वो तो चुनाव लड़ने वाले हैं। और जब ऐसे जब खुल के समर्थन कर रहे हैं Taliban के तौर तरीके का, उसके उसके इन, उस, उसके इन्वेजन का, जब गजवाए हिंद का, तो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी को वो केटर कर रहे हैं। तो आप इसको उल्टी नज़र से देखिए ना, इनकी इनकी दुकान तो इन्हीं तालिबानी तालिबानी सोच से ही चल रही है ना।
जी ठीक है जी।
तो ये हर हर, हर वोटर को ये तालिबानी चश्मे से देखते हैं।
अच्छा अच्छा जी।
ये ये तो निज़ाम मुस्तफ़ा के चश्मे से देखते हैं, गजवाए हिंद के चश्मे से देखते हैं। तो तभी तो ताली Taliban के ये समर्थक है ना, तो किसको केटर कर रहे हैं? और देखिए साहब, ये थोड़े मोड़े लोग नहीं है ये ना, ये ये अगर किसी ने ऐसा कहा तो कृपया मेरे को मत डिबेट में, थोड़े मोड़े लोग नहीं है, majority of them are like that, majority of them are like that. ये ये ना ये ये बहकावा या बहलावा ये भूल जाए। Handful of people, they know no, but the you know you can't paint everybody with the same brush. Nonsense, nonsense. Please don't waste my time. ये थोड़े लोग नहीं है, ये इनकी, ये पूरी इनकी सोच है। और अभी आप देखिएगा आपके डिबेट में जो लोग आए हैं उनका उनका ध्यान दीजिएगा उनके लफ्जों पे। और ये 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 जो आचार्य जी जो हैं, ये यार कुछ क्या इन पर टिप्पणी करूं मैं? He's not, he is, he is not even worth dash dash dash.
ठीक है, आप टिप्पणी ना करिए, मैं आचार्य जी आचार्य जी का मैं रुख कर लेता हूं। आचार्य जी, क्या आपको लगता है कि 2022 के चुनाव से आपने सीधे तौर पर जोर दिया और आपने एक न्यूज 18 को एक साक्षात्कार भी दिया, एक इंटरव्यू भी दिया जिसमें आपने ये बोला, आपने बोला देखिए बालाकोट का फायदा बीजेपी को हुआ था, इसका फायदा भी हो जाएगा। आपका कहने का क्या मतलब है? मुल्ला बिरादर को बीजेपी ने बोला है कि वो Taliban पे, अफगानिस्तान पे जाके कब्जा कर ले, मुझे बताइए।
देखिए अमीश देवगन जी, एक तो आरएसएन जी देशभक्त इंसान है, वो बहुत ही जज्बात में बात कर रहे थे, मैं उन पर कोई टिप्पणी नहीं करूंगा। उन्होंने मेरे ऊपर कोई टिप्पणी भी शायद नहीं की, लेकिन फिर भी टिप्पणी कर दी। मगर मैं राष्ट्रभक्तों का सम्मान करता हूं, उन्हें नमन करता हूं, उनसे स्नेह करता हूं। उनके मन में जो पीड़ा है, जो आक्रोश है, वो बिल्कुल होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि Taliban की जो छवि है पूरी दुनिया में, वो एक आतंकवादी संगठन की है, एक फैनेटिक कट्टरपंथी ऑर्गेनाइजेशन की है। तो Taliban का समर्थन न किया जा सकता है और ना कोई उसे को शरीफ इंसान या कोई अच्छा देशभक्त व्यक्ति या किसी भी देश का अमन पसंद नेता Taliban का समर्थन नहीं कर सकता, क्योंकि क्रूअल्टी का, क्रूरता का, कट्टरपंथी संगठनों का और आतंकवादियों का समर्थन कभी भी नहीं करना चाहिए और ना कोई करेगा। जहां तक सवाल है आप मेरे ट्वीट का जो प्रश्न उठा रहे हैं, तो मैंने कोई गलत नहीं कहा। मैंने तो संबित पात्रा जी यहाँ बैठे हैं, भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता भी हैं, विद्वान प्रवक्ता भी हैं, इन्हें तो खुश होना चाहिए कि भाई अब अफगानिस्तान में Taliban आया है, तो Taliban अफगानिस्तान में आया, लेकिन अफगानिस्तान के उस Taliban का भूत भारत में आ गया है। आ, मैं आपसे ही पूछना चाहता हूं कि पिछले चार पांच दिन से आ, कोई खबर तो है नहीं, सिर्फ Taliban है। तो मैं तो कहना चाहता हूं, शोले फिल्म में एक डायलॉग था कि सो जा बच्चे नहीं गब्बर सिंह आ जाएगा, तो भारतीय जनता पार्टी तो अब उत्तर प्रदेश में यही कहेगी ना कि भाई आ, अगर हमें वोट नहीं दोगे तो हम Taliban आ जाएगा।
पर 2022 का जिक्र तो आपने किया है, यूपी का 2022 का जिक्र तो आपने किया है, संबित पात्रा ने नहीं किया है, तो संबित पात्रा से सवाल पूछते। 2022 का जिक्र तो आपने किया है,
हाँ देखिए, ये देखिए अमीश देवगन जी, आप बहुत ही वरिष्ठ पत्रकार हैं। Taliban का समर्थन नहीं किया जा सकता, लेकिन Taliban पे सियासत की जा सकती है और सियासत हो रही है। अब सियासत कैसे शुरू हुई है भाई? उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी ने विधानसभा में बोला कि कुछ लोग हैं जो Taliban का समर्थन करते हैं, तो चीफ मिनिस्टर आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी को जो लोग Taliban का समर्थन करते हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए, क्योंकि वो चीफ मिनिस्टर हैं। दूसरी बात है, सियासत शुरू तब होती है जब देश के कई पॉलिटिकल पार्टी के नेता Taliban के समर्थन में खड़े हो जाते हैं।
तो आपको नहीं, मैं ये समझने की कोशिश, संबित थोड़ा थोड़ा संबित आप एक मिनट थोड़ा और इंतजार कर लीजिए, मैं ये समझने की कोशिश कर रहा हूं कि Taliban का मुद्दा आने से बीजेपी को फायदा।
यहां तक कि समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेताओं ने उनका समर्थन किया।